वेल्कम दोस्तों सब्सक्राइब करें आरा क्यूंटी चैनल को और बेल आइकन को दबाएं होममेट टेक्निकल की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तों मैं आज आपको फोर सॉकेट फोर स्वीच के बोड का वाइरिंग करना बताऊंगा और दोस्तो ये वीडियो काफी है है और हम जैसे कि हां अगर हम आतना है और कुछ वायरिंग क्षक prov chauffeur को ना वक्षक रसकते हैं और दोस्तों इस वीडियो को आप ध्यान से देखे गास। मैंने किससाब से किस तरीके से की है कौन सा connection किया है वह सब आपको ध्यान से देखना है दोस्तों इस वीडियो में मैंने यह फोर सॉकेट फोर स्वीच का बोड लिया है और उसके मैं आपको वाइरिंग के connection एक तब इसी तरीक से करके दिखा हूंगा और दोस्तों इससे हमें फाइदा भी है कि हमें अगर ऐसा फोर सुच फोर बोड का connection अगर आपको घर में करवाना हो तो आप खुद कर सकते हो आपको किसी को बुलाने की जरुवत निए और पैसे देने की जरुवत निए यह बोड का वाइरिंग आप खुद कर सकते हैं और द दोस्तो चलो आप वीडियो देखो और मैं अपना connection करता हूँ और दोस्तो पूरे वीडियो को end तक देखना आप तभी आपको सारे wiring के connections आसानी से पता चलेंगे तो ठीक है दोस्तो थेंक यू वीडियो देखने के लिए और end तक बने रहना दोस्तो मैं आपको वाइरिंग करने के बाद आप अपने इस बोड को चेक करके भी दिखाऊंगा कि वह वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है पाउर सप्लाई उसकी बराबर है connection बराबर है कि नहीं है इसलिए दोस्तों आपको वीडियो एंड तक देखना पड़ेगा और दोस्तों एक बात और मैंने इसमें socket और जो switch यूज़ की हैं वो anchor के हैं और wire भी copper wire है तो हो सके तो आप भी थोड़ा अच्छी quality का switch और socket यूज़ करिएगा जिससे हमारे जो socket और switch है वो काफी long time तक चलते हैं और short circuit होने के chances नहीं रहते हैं इसके लिए दोस्तों तो चलिए वीडियो देखिए आप और मैं वीडियो का work चालू करता हूं झालू करता हैं करतो हैं करता है अ करता है झाल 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 झाल